हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप सब जो है वेट कर रहे हो अब ctet का। ctet 20 अगस्त को हो चुका एक, उसमें जो लोग पास हो गए उनका तो अच्छा है, जो नहीं हुए हैं या कुछ बच्चे जो है इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं या जो फर्स्ट टाइम देना चाहते हैं, उन सभी का क्वेश्चन एक ही है कि मैम ctet kab aayega, ctet का जो है एग्जाम कब होना है, नोटिफिकेशन क्या कब आएगा, ये सभी चीज़ों के बारे में। वैसे हमारा लाइव क्लास जो चार बजे का होता है उसमें मैं आपको बताते ही रहती हूँ कि ctet जो है कब आना है, लेकिन पर्सनली आप लोग बहुत ज़्यादा मैसेजेस कर रहे हो इसको लेकर के, तो हम आज इस पर डिस्कस करेंगे ctet का notification कब तक आ सकता है, एग्जामिनेशन कब होगा, एग्जामिनेशन का मोड भी आप लोग पूछ रहे हो उसको भी क्लियर करेंगे। And the most important question आप लोगों का ये आ रहा है कि क्या इस बार जो बीपीएससी में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया बिहार में होने वाली है, क्या उसमें ये दिसंबर वाले या जनवरी वाले ctet में क्या बच्चों को जो है मौका मिलेगा, क्या चांसेस लग रहा है? तो ये सभी चीजों का, इन सभी क्वेश्चन का आंसर आपको बस यहीं पर मिलने वाला है। सारे डाउट्स आपको क्लियर हो जाएंगे एंड फैक्ट टू फैक्ट हम बात करेंगे कि कब आप लोग के जो है नेक्स्ट एग्जामिनेशन ctet का देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपको टीचिंग से related classes, notes and information सभी चीजें प्रोवाइड की जाती है। ज्यादा अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग जो है हमारा app Catalyst Soni app download कर लो। वहां पर जो है ctet का जो टेस्ट सीरीज है वो भी अब स्टार्ट किया जाएगा, ताकि जो बच्चे प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो प्रैक्टिस कर लेंगे। आप लोगों को वहां पर जो है चाइल्ड जो पेपर वन है आपका, वहाँ चाइल्ड डेवलपमेंट उसका क्वेश्चन मिलेगा। सभी अब आपको सब्जेक्ट का जो है क्वेश्चन मिलेगा ताकि आप लोग अपना प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, तो आप लोग DOWNLOAD कर लीजिए Catalyst Soni जो हमारा नाम है, और ये आप लोग ऐप है ये DOWNLOAD करके रख लीजिए। यहाँ पे ऑलरेडी अभी भी बहुत सारे टेस्ट अपलोड किए गए हैं, तो वो भी टेस्ट आप जा करके देख सकते हो। फ्री मटेरियल एकदम फ्री में जा करके आप देख सकते हो, उसमें कुछ भी पैसा नहीं लगेगा, अपने आप को चेक भी कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम इसमें बात कर लेते हैं भाई ctet का कब आएगा। एक एग्जाम आप लोगों को 20 अगस्त का हुआ, आप लोगों को सब कुछ डिटेल आंसर की सब कुछ आ गया है। अब next ctet का इस बार का जो एग्जाम हुआ टफ था, तो देखो दिमाग में इतना चीज लेकर के चलो कि अब उतना इजी नहीं होने वाला है। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन ये है कि बीएड वाले स्टूडेंट जो है क्या पेपर वन का फॉर्म फिल करेंगे अब, ये सभी भी क्वेश्चन आप लोग के दिमाग में आ रहा है। तो एक एक करके सारे क्वेश्चन को लेते चले। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का यही है कि क्या बीएड वाले स्टूडेंट पेपर वन का फॉर्म फिल करेंगे? तो नहीं, अभी जित जैसा कंडीशन और जो सिचुएशन चल रहा है उसके अकॉर्डिंग बीएड वाले स्टूडेंट सिर्फ पेपर टू का जो है फॉर्म फिल करेंगे, जिसके लिए आप सिक्स टू एट के जो है टीचर बनोगे।
ठीक है। पेपर वन का फॉर्म फिल करना करना अभी नहीं आएगा, अभी जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें भी क्लियर किया जाएगा, लेकिन अभी बीएड वाले स्टूडेंट सिर्फ पेपर टू का जो है एग्जाम दे पाएंगे। पेपर टू की तैयारी थोड़ी सी टफ होती है, उसमें आप लोगों के सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी प्लीज बाबू एनसीईआरटी की बुक उठाओ अपनी और पढ़ो। कहीं से भी कुछ भी कोर्स ले लोगे, अगर एनसीईआरटी की बुक नहीं पढ़ोगे काफी टफ हो जाएगा। एनसीईआरटी की बुक सिक्स टू एट तक की बुक पढ़ लो, चाहे आपका साइंस हो, सोशल साइंस हो, जो भी हो, आप लोगों को पढ़ना इसी से पड़ेगा और यही जो है बुक आपको आगे तक लेकर के जाएगा। तो ये बुक आप छोटे बच्चों वाला उठा लो और उठा करके एक एक पेज रीडिंग मारते चलो, समझते हुए चलो, ठीक। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों का ये हो रहा है कि कब आएगा नोटिफिकेशन। तो देखो हम पहले के सर्कमस्टेंसेस पे चलते हैं। अगर हम बात करते हैं पिछले साल की, ठीक है, पिछले साल की बात करते हैं तो लास्ट ईयर जो 2022 दिसंबर में एग्जाम हुआ था उसका नोटिफिकेशन आपको नवंबर में देखने को मिला था। सेम चीज यहाँ पर फिर से रिपीट होगा, आपको अक्टूबर के लास्ट तक, ठीक है, अक्टूबर लास्ट हो सकता है या नवंबर के फर्स्ट वीक, देखो ज्यादातर चांसेस है कि आपको अक्टूबर लास्ट वीक तक ही जो है वो मिल जाए नोटिफिकेशन। अगर नहीं मिलता है तो नवंबर फर्स्ट वीक एकदम श्योर रहेगा कि उसमें आपको ctet का जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब आप बोलोगे मैम आप इतना दावा कैसे कर रही हैं, क्योंकि फिलहाल जो है सीबीएसई का सारा काम ऑन ऑन टाइम जो है चल रहा है, सारी चीजें जो है टाइम पर हो रही है, तो हो, यही चीजें अनुमान लगाई जा रही है कि अक्टूबर लास्ट वीक या नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, ठीक। बात है कि एग्जामिनेशन कौन से मोड पर होगा, तो सिंपल है, एग्जामिनेशन आप लोग का पिछली बार से ही ऑफलाइन कर दिया गया क्योंकि ऑनलाइन में बहुत सारे प्रॉब्लम हुए थे। तो जो 20 अगस्त को एग्जाम हुआ था वो ऑफलाइन हुआ है, है ना, तो वैसे ही आप लोगों का ऑफलाइन वाला ही जो है एग्जाम रहेगा, ठीक है, वही एग्जाम आप लोगों का होने वाला है, उसी की तरह दिमाग में रख के तैयारी कीजिए, ठीक। तीसरा जो क्वेश्चन इसमें आप लोग पूछ रहे हो कि एग्जाम कब होगा, नोटिफिकेशन तो सुन, सुन लिए। देखो एग्जामिनेशन का जो चांसेस है वो आप लोग का, अगर हम फिर से प्रीवियस ईयर में जाते हैं तो पिछले साल जो है 28 दिसंबर 2022 से एग्जाम स्टार्ट हुआ था, याद है ऑनलाइन था लेकिन 28 दिसंबर से स्टार्ट हुआ था। तो इस बार का भी आप लोगों का जो ctet का एग्जाम होगा वो आप लोगों का दिसंबर लास्ट वीक, ठीक है, या फिर जनवरी तक जा सकता है। ज्यादा चांसेस दिसंबर रखना, कुछ लोग बोल रहे हैं कि दिसंबर में अब होने के चांसेस नहीं है, लेकिन लास्ट वीक तक जा सकता है। तो हम तो वही बोलेंगे ना जिससे आपकी तैयारी अच्छी हो, फंसने वाला चीज क्यों करें।
तो लास्ट दिसंबर के लास्ट वीक या जनवरी में जो है आपके ctet के एग्जाम देखने को मिलेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग तैयारी। देखो तैयारी मैं फिर से बोलूंगी, अब उतना ctet को इजी लेकर के मत चलना, खास करके पेपर टू वाले स्टूडेंट। पेपर वन तो फिर भी ठीक है, पेपर वन में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, पेपर वन में पांच जो सब्जेक्ट है वो कॉमन है, वो सही है। पेपर टू में आप लोगों को जैसे सोशल साइंस वाले स्टूडेंट का बहुत ही वास्ट हो गया है ना, उसमें आपको ज्योग्राफी भी पढ़ना है, हिस्ट्री भी पढ़ना है, सिविक्स भी पढ़ना है, इकोनॉमिक्स भी पढ़ना है, बहुत कुछ पढ़ना है। तो सभी को आपको एनसीईआरटी के बुक को ही पढ़ना है, कहीं और से कुछ नहीं। फिर उसके बाद से अगर हम साइंस की बात करते हैं तो उसमें और भी हो जाता है, उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, फिर आप लोगों का जो है उसमें मैथ्स भी आ जाता है, तो वो भी कोई काफी वास्ट है। तो इसमें आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। नोटिफिकेशन का वेट ना करो और ना ही जो है एग्जाम का वेट करो, तैयारी में लग जाओ कि भाई अभी तक तो डेट नहीं आया, तैयारी में लगे रहिए। और अभी ज्यादा तैयारी नहीं कीजिए, एनसीईआरटी वाले बुक को पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। घर में हो एनसीईआरटी की बुक को पढ़ना स्टार्ट करो। एक और चीज बता देती हूँ, इससे रिलेटेड जो है हम आपको important questions and important topics के नोट्स भी प्रोवाइड कर देंगे, वो हमारे ऐप पर ही मिलेगा, ताकि आप कट टू कट बोलते हैं ना कि एक अभी आप लोग अपना डिटेल से पढ़ रहे हो तो एक कट टू कट रिवीजन जो है आपका कैसे हो जाए और प्रैक्टिस आप कैसे कर लो, तो वो भी चीजों चीजें जो है आपको ऐप पर मिलेंगी। तैयारी एकदम लगभग खत्म है, वो चीजें बहुत जल्दी आपको अपलोड कर दी जाएगी ऐप पर, ठीक है। एक ये हुआ। नेक्स्ट आप लोगों का है कि क्या बीपीएससी का जो इस बार का शिक्षक भर्ती प्रक्रिया आ रहा है, जो उसमें क्या ctet दिसंबर वाले बच्चों को मौका मिलेगा? तो देखो अभी जहां तक हम बात करते हैं तो बीपीएससी अपना एक टारगेट लेके चल रहा है कि हम दिसंबर में एग्जाम करवा लेंगे, जो कि अगर हम बात करें तो अभी थोड़ा सा लग रहा है कि डिले हो सकता है। तो अगर वो डिले करता है तो ctet वाले बच्चों को कवर कर लेगा। अभी जैसे कुछ दिनों पहले मैंने वीडियो बनाया था तो मैंने आपको बताया था कि इसमें चांसेस कम लग रहा है क्योंकि सीबीएसई ने अनाउंस कर दिया है कि दिसंबर में वो एग्जाम ले लेगा और दिसंबर में ही ctet का एग्जाम होगा, तो पॉसिबल ही नहीं लग रहा था। लेकिन अभी जिस तरह से प्रोसेस चल रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो चांसेस मिल सकता है या बीपीएससी कंसिडर कर सकती है। अब इसमें पॉइंट क्या है, तो पॉइंट है इलेक्शन। आचार संहिता लागू होने से पहले उनको सारा अपना काम कर लेना है, लेकिन साथ साथ में इलेक्शन के आने से पहले ही चीजें भी तो दिखानी है कि हमने इतनी भर्तियां निकाली हैं, हम इतने वैकेंसीज निकाले, इतने लोगों को जॉब दिया, तो वो भी कट टू कट वो जस्ट नियर टू रखेंगे कि आचार संहिता लागू होने से पहले सारी प्रक्रिया खत्म हो जाए। अगर दिसंबर में ये खत्म हो जाएगी तो थोड़ी सी प्रक्रिया जो है आप लोग का डिले जा सकती है, पहले ही हो सकती है। तो अभी यहाँ पर यही चांसेस 50-50 टाइप वाले में मैं बोलूंगी है अभी बीपीएससी का अगर नोटिस कुछ भी निकालते हैं और बोलते हैं कि नहीं भाई हम तो दिसंबर में एग्जाम लेंगे, तो फिर इनमें चांस मिलने का नहीं है। अभी बहुत सारे लोग बहुत कुछ बोल रहे हैं, लेकिन जब तक नोटिस नहीं आएगा तब तक हम इसमें कुछ भी नहीं बता पाएंगे, ठीक है। और अगर ये जो है नोटिस निकलता है कि इनका एग्जाम जनवरी तक जाएगा, तो बिल्कुल जो है दिसंबर में कवर, दिसंबर ctet वाले को कंसीडर करेंगे। और उम्मीद लग रहा है, अभी मुझे पॉजिटिव इंटरनल जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके अकॉर्डिंग मैं बोलूँ तो यस, दिसंबर वाले को कंसीडर करने की बात जो है चल रही है, ये भी चीजें हो रही है। तो जो लोगों का आ, आ, पिछले वाले ctet में नहीं हो पाया वो अच्छे से तैयारी करो, क्योंकि आपको अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिल रही है और बीएड वाले को देखने को मिल रही है, तो आप उसमें लग जाइए ताकि एक सीट आप अपने लिए सिक्योर कर लीजिए, ठीक है। तो अभी फिलहाल ctet के एग्जामिनेशन से रिलेटेड यही है, तैयारी मत छोड़ना, तैयारी करते रहना। अगर आपको हमसे कोई हेल्प चाहिए तो बिल्कुल आप ऐप पर आइए, ऐप पर मैसेज कीजिए, क्या हेल्प चाहिए, किस तरह का चाहिए, हम बिल्कुल आपको उसको कंसिडर करेंगे एंड उसके अकॉर्डिंग आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Take care everyone.